हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे Motion Ninja application के अंदर जो वीडियो आप एडिट करते हो उस वीडियो को आप एडिट करने के बाद अपने गैलरी में कैसे सेव कर सकते हैं, वो चीज़ आज के इस वीडियो में बताऊंगा। एक्सपोर्ट कैसे कर सकते हैं अपनी गैलरी में, वो चीज़ आज के इस वीडियो में आपको जानने मिलेगी। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो आपको Motion Ninja application open कर लेना है। यहाँ पर हम न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करके एक नया मतलब एक वीडियो एडिट कर लेते हैं फटाफट। तो यहाँ पर हम न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करते हैं, दो तीन वीडियो ऐड कर लेते हैं। ऐड पर टैप किया, यहाँ पर हम फटफट फटफट जो है ट्रांजिशन लगा देते हैं अपनी वीडियो के अंदर। ट्रांजिशन लगाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी वीडियो जो है रेडी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको है ना सेव करेंगे अपनी गैलरी में। कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट सेटिंग कुछ इस तरीके से ध्यान रखनी है कि यहाँ पर आपको जो है ना 720 का रेजोल्यूशन, 30 का फ्रेम रेट और यहाँ पर ये जो बिट रेट है इसको आप जो है 14 एम बी पर सेकेंड भी लेके जाओगे तो भी चलेगा। जहाँ पर, यहाँ पर 10 रखोगे तो भी चलेगा, जो सेट है वो भी चलेगा। जहाँ पर यहाँ पर आप जो है 720 का रेजोल्यूशन ले लेना। 720 का रेजोल्यूशन इसलिए लेना क्योंकि अगर समझो आपकी जो वीडियो है 720 का रिकॉर्डेड है तो 720 का लीजिए। अगर आपकी वीडियो जो है 1080p के इसमें रिकॉर्डेड है, मतलब आपकी जो रॉ फुटेज है या फिर आपने जो है वीडियो अपने फ़ोन से जो कैमरे से रिकॉर्ड किया है वो 1080p के रेजोल्यूशन पे है, तब आप इसमें जो है 1080p का रेजोल्यूशन सिलेक्ट कर सकते हैं। जब आप तब आप वहाँ पर जा सकते हैं। टू के की वीडियो रिकॉर्ड किए टू के पर भी जा सकते हैं। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपने ना 720 की रेजोल्यूशन पे अगर आपने वीडियो रिकॉर्ड की है और आप कर रहे हो इसमें वो 1080p के रेजोल्यूशन पे एक्सपोर्ट, तो आपकी वीडियो जो है उसका परफॉर्मेंस जो है ख़राब हो जाएगा। जहाँ पर आपको ध्यान देना है कि आपको 720p का रेजोल्यूशन रखना है, 30 का फ्रेम रेट और ये बीट रेट जैसा है वैसे के रहने दीजिए। और यहाँ पर फिर आपको ये जो एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिखता है उसके ऊपर टैप कर देना है। एक्सपोर्ट के ऑप्शन पर टैप करने के बाद please do not close Motion Ninja, ठीक है। तो एक्सपोर्ट पर टैप करने के बाद आपको जो है एप्लीकेशन है उसको बंद नहीं करना है, ठीक है। I don't, जहाँ पर यहाँ पर आप जो है आपकी वीडियो जो है एक्सपोर्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप प्ले करोगे तो आपकी जो वीडियो है प्ले हो जाएगी। और यहाँ पर हम बैक जाते हैं और गैलरी में जाकर देखते हैं कि गैलरी में वीडियो आई है या नहीं। और जैसे कि आप देख सकते हैं हमने जो वीडियो हमने अभी जो एडिट किया था वो गैलरी में सेव हो चुकी है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो को जो है गैलरी में सेव कर सकते हैं Motion Ninja application के थ्रू। जो आपने एडिट किया Motion Ninja application के अंदर वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।